दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और इसका बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो टाइम पर मिल सकें। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी वाहन का non objection certificate को online कैसे प्राप्त किया जा सकता है। तो दोस्तों इस वीडियो पर बने रहिए, लास्ट तक देखिए इस वीडियो को ताकि आप non objection certificate बनाने का प्रोसेस समझ सकें। अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों। दोस्तों NOC बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर जो मैं लिंक दे रहा हूँ उस लिंक को यहाँ गूगल में जाकर आपको पेस्ट करना है। जैसे कि वाहन डॉट परिवहन डॉट गवर्नमेंट डॉट इन मैंने यहाँ पर पेस्ट कर दिया है। अब दोस्तों जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इस तरह का एक पेज खुलता है वाहन डॉट परिवहन का। अब दोस्तों यहाँ पर जाकर आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना है। ये देखिए दोस्तों रजिस्ट्रेशन पे क्लिक किया है मैंने। रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करने पर आपके पास इस तरह से एक पेज खुलता है। उस पेज में सारी डिटेल्स आपको भरनी है। वहाँ पर आपको अपना नाम, अपनी मेल आईडी, अपना फ़ोन नंबर और वहाँ पर आपको स्टेट में दिल्ली सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप इसको सबमिट कर दीजिए। दोस्तों सबमिट करने के बाद यह आपके मेल आईडी पर एक लिंक भेजता है। आप अपनी मेल आईडी को वहाँ से ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद दोस्तों उसके बताए गए लिंक को ओपन करेंगे। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर देखिए लिंक आया है, मैंने इसको ओपन किया और ओपन करने के बाद दोस्तों जो ऊपर ओटीपी दे रखा था मेल आईडी के अंदर, वो ओटीपी आपको यहाँ डालकर आपको अपना पासवर्ड नया बना लेना होगा। जैसे ही आप नया पासवर्ड बना के सबमिट करते हैं तो दोस्तों इस तरह से एक मैसेज आता है, जैसा कि ऊपर दे रखा है पासवर्ड सक्सेसफुली क्रिएटेड। अब दोस्तों अब आप लॉगिन पे जाकर वहाँ पर अपनी मेल आईडी और जो पासवर्ड बनाया है वो डालकर और कैप्चा डालकर क्लिक करेंगे तो आप इसकी साइड में चले जाते हैं। अब दोस्तों इसकी साइड में जो राइट साइड के अंदर जो एरो दिया है वहाँ पर आपको क्लिक करना। दोस्तों क्लिक करने पर हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन आते हैं। हमें इन ऑप्शन में से online एप्लीकेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों हम online वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो वहाँ पर नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट करके एक ऑप्शन आता है, हमें उस पर क्लिक करना होता है। तो दोस्तों हम नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट पर क्लिक करते हैं और वहाँ पर हमें एक अलग फॉर्म खुलता है। वहाँ पर हमें रजिस्ट्रेशन डिटेल्स, चेसिस नंबर और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालकर जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना होगा। जैसे ही दोस्तों हम जनरेट ओटीपी पर क्लिक करते हैं तो हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को हमें यहाँ पर फिल कर देना होगा। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैं यहाँ पर ओटीपी को फिल कर दिया है।
फिल करने पर दोस्तों मैं इसे सबमिट करूँगा। सबमिट करने के बाद दोस्तों हमारे जो व्हीकल है, व्हीकल की सारी डिटेल्स यहाँ पर आ जाएगी। जो व्हीकल की NOC हम चाहते हैं उसकी डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरीके से सारी डिटेल्स आ जाएगी, उसका रजिस्ट्रेशन नंबर, उसकी पॉलिसी नंबर, सारी चीज़ें। तो दोस्तों हमें अब इसको नेक्स्ट कर देना होगा। नेक्स्ट करने पर हमने जो NOC के लिए अप्लाई किया है उसका स्टेटस आ जाएगा यहाँ पर। और अब हम यहाँ से अपॉइंटमेंट पे क्लिक कर लेते हैं। दोस्तों अपॉइंटमेंट पे क्लिक करने पर हम हमें NOC जो प्राप्त करनी है उसकी अपॉइंटमेंट लेनी होती है। तो दोस्तों मैं इकतीस मई डेट चूज़ कर लेता हूँ कि इकतीस मई को मैं वहाँ पर जाऊँगा और वहाँ पर जाकर NOC कलेक्ट कर लूँगा। दोस्तों ये देखिए यहाँ पर लिखा गया है अपॉइंटमेंट एडेड। इस तरीके से आपको अपॉइंटमेंट मिल जाती है। अब दोस्तों आपको यहाँ से कुछ डॉक्यूमेंट भी अपलोड करने होते हैं अपनी गाड़ी के। तो दोस्तों यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट दे रखे हैं वो डॉक्यूमेंट कुछ इस तरीके से हैं, मैं आपको बता देता हूँ। जैसा कि सबसे फर्स्ट में जो डॉक्यूमेंट है वो है दोस्तों फॉर्म नंबर अट्ठाईस। ये फॉर्म नंबर अट्ठाईस यहाँ पर आपको लगाना होगा। इसके बाद दोस्तों अगर आपके इंश्योरेंस सर्टिफिकेट भी आपको इसके अंदर अटैच करना होगा और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आरसी भी इसके अंदर आपको सबमिट करनी होगी। उसके बाद दोस्तों हम सबमिट कर देते हैं। उसके बाद सबमिट करने पर दोस्तों यहाँ पर हम आगे प्रोसेस में पहुँच जाते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने सबमिट नहीं किया है इसीलिए यहाँ पर ये रेड साइन आ रहा है। यदि आप सबमिट कर देंगे तो यहाँ पर एक ग्रीन साइन आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम फ़ीस डिटेल पे जाते हैं, हमें कितनी फ़ीस पे करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें फ़ीस अभी कुछ नहीं दिखा रहा है क्योंकि हमने अभी कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किए हैं। यदि आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे तो आपको यहाँ पर फ़ीस दिखाने लग जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पढ़ सकते हैं, payment not submitted due to document not uploaded. तो दोस्तों इस तरीके से आप NOC को प्राप्त कर सकते हैं। जब दोस्तों आप ये फ़ीस और सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं और अपॉइंटमेंट ले लेते हैं तो उसके बाद दोस्तों आपको एक फिल किया हुआ फॉर्म मिलता है इसी साइट से। तो यहाँ से दोस्तों आप उस फॉर्म का प्रिंट ले लीजिए, अपॉइंटमेंट के डॉक्यूमेंट का प्रिंट ले लीजिए और उस और अपना आधार कार्ड और अपनी गाड़ी का चेचिस नंबर और दोस्तों उसके साथ साथ जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किए हैं, जो आरसी, इंश्योरेंस सर्टिफिकेट और फॉर्म नंबर, ये सारी चीज़ें दोस्तों आपको कलेक्ट करके अपनी जो गाड़ी की अथॉरिटी है वहाँ पर जाकर आपको सबमिट करानी होगी और वहाँ से आपको NOC मिल जाती है।
दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप इस वीडियो के ज़रिए अपना NOC प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और दोस्तों इस वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें ताकि सभी को इसका फ़ायदा हो सके। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू दोस्तों for watching my video, thank you so much.